किसान भाइयों नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर अनिल है और आज मैं एक ज़रूरी सूचना के साथ आप लोगों के सामने हाजिर हुआ हूँ। दोस्तों, ये सूचना बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इस सूचना को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉलेज है। देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा। दोस्तों, आज की तारीख में सभी लोग डीएपी के पीछे पड़ते रहते हैं। अभी जैसे कि गेहूँ का मौसम, बिजाई का मौसम आने वाला है, तो मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। और जैसे सरसों की बिजाई भी चल रही है और 20 दिन के बाद लगभग गेहूँ की बिजाई भी चल पड़ेगी। तो दोस्तों, ये बात आपने बहुत ज़रूरी ज़रूरी ध्यान में रखनी है। जब हम एक डीएपी का कट्टा नीचे दबाते हैं तो हमारी कॉस्ट कम से कम बारह सौ रुपये आती है और लोग समझते नहीं है, वो डीएपी के पीछे पड़े रहते हैं। मैं आपको एक सुजेशन देना चाहूँगा कि आप डीएपी के पीछे ना पड़ें। मार्केट में सुपर अवेलेबल है, सिंगल सुपर फास्फेट एसएसपी के नाम से आता है। यदि आप उसके तीन कट्टे सुपर के और एक कट्टा यूरिया का अपने खेत में डालते हैं तो आपकी कीमत लगभग ग्यारह सौ छियासठ रुपये आती है। और एक डीएपी के कट्टे में तेईस किलोग्राम फास्फोरस होती है, नौ किलोग्राम उसमें नाइट्रोजन होती है और कॉस्ट आती है बारह सौ रुपये। यदि आप तीन कट्टे सुपर के और एक कट्टा यूरिया का डालते हो अपने खेत में, तो आपको जहाँ तेईस किलोग्राम फास्फोरस मिलती है डीएपी में, यहाँ आपको 24 किलोग्राम फास्फोरस मिलेगी और 24 किलोग्राम ही यूरिया मिलेगा। यानी कि डीएपी में एक कट्टे में जिसकी बारह सौ रुपये कॉस्ट है, उसमें 23 किलोग्राम आपको फास्फोरस मिलेगी और इसमें जहाँ ग्यारह सौ छियासठ रुपये कीमत है, 24 किलोग्राम फास्फोरस मिलेगी और वहाँ आपको डीएपी के एक कट्टे में 9 किलोग्राम यूरिया मिलता है और यहाँ तीन सुपर के कट्टे और एक यूरिया का कट्टा डालने से जहाँ आपको कॉस्ट भी कम होती है और नाइट्रोजन की मात्रा जहाँ 9 किलो मिल, मिलती है, यहाँ 24 किलो मिलेगी आपको। तो दोस्तों, कितना ज़्यादा फायदा है, कॉस्ट में भी फायदा है और जो न्यूट्रिशन आप देना चाहते हो खेत में उसमें भी फायदा है। और जितना और उसमें देखो दोस्तों, सल्फर, उसमें सल्फर भी होता है, उसमें सल्फर भी होता है दोस्तों। और सल्फर जो है कम से कम साढ़े सोलह किलोग्राम सल्फर आपको मिलेगा और डीएपी में आपको कोई सल्फर नहीं मिलेगा। और आपको पता है, जब हम आप खेतों में सल्फर डालते हैं, एक तो अपने कोलर को वो खत्म करता है, जमीन को अच्छा बनाता है, और जब आप उसको सरसों के खेत में डालते हैं तो उसमें सरसों में वो तेल की मात्रा को भी बढ़ाता है। और इसके अलावा यदि आप सल्फ़र को गेहूँ में डालते हैं तो जहाँ वो अपने खेत की उर्वरक शक्ता शक्ति को बढ़ाता है, अपनी जो मिट्टी है उसकी उपजाऊ शक्ति को बढ़ाता है, इसके साथ साथ फुटारा भी खेत में अच्छा होता है और अपनी जो अपना दाना होता है मोटा और चमकीला बनता है, उसमें वज़न भी ज़्यादा होता है, पैदावार भी अपनी बढ़ती है। मतलब कुल मिला के देखा जाए तो सल्फ़र अपने को जो यहाँ से मिलता है उसका हमारे को बेनिफिट ही बेनिफिट है। तो सो दोस्तों, आपको पता ही है डीएपी की शॉर्टेज इस साल बहुत ज़्यादा है और आप डीएपी के पीछे ना जाएँ, सुपर और यूरिया का इस्तेमाल करें, इससे आपको उससे बहुत तीन गुना ज़्यादा फायदा होगा। धन्यवाद। और इस सूचना को आप ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, दूसरे किसानों को बताएं ताकि सभी इसका बेनिफिट उठा सकें। यदि मेरे आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताकि आपको हमारी सारी वीडियो मिलती रहें। धन्यवाद।